नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ. So shinzo Abe को रिप्लेस करेंगे योशिहिदे सुगा। ये बनेंगे japan के prime minister on September 16, 2020। japan की पॉलिटिकल पार्टी जो आज के समय पावर में है, लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी, इन्होंने इनको चूज किया है as a successor of shinzo Abe. अब हालांकि देखा जाए तो इनका कार्यकाल सितंबर 2021 में खत्म हो जाएगा, मगर ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि सितंबर 2021 से पहले ये एक स्नैप इलेक्शंस कॉल करें और उसके बाद 3 साल तक पावर एक्वायर कर ले, ये भी पॉसिबिलिटी है। तो देखना होगा कि इस एस्पेक्ट में होता क्या है। अब देखो इनकी जो इकोनॉमिक पॉलिसीज है फॉर japan, ये कोविड नाइनटीन को कैसे हैंडल करते हैं, ये सब हेडेक है japan का। इंडियन पर्सपेक्टिव से हमको ये उम्मीद है कि ये प्राइम मिनिस्टर फाइनली japan के संविधान से आर्टिकल 9 हटा देगा। नाउ आर्टिकल 9 japan के संविधान का क्या है, ये किस तरीके से quad के military पैक्ट को रोकता है, डिस्कस करेंगे। बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, go to Google Play Store, download करो यहाँ पर StudyIQ एजुकेशन ऐप और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं हमारा flagship UPSC कोर्स, जिसके लिए ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है। Do not forget to subscribe to our channel and press the bell icon. Now shinzo Abe का जो टेन्योर था उसमें उन्होंने काफ़ी सफलताएं हासिल करी है regarding, uh, US Japan relations, India Japan relations, मगर इनका एक बहुत ही बड़ा फेलियर ये रहा है कि ये japan का जो पीसफुल कॉन्स्टिट्यूशन है इसको प्रॉपरली चेंज नहीं कर पाए। shinzo आबे ने बार-बार ये कोशिश करी कि japan के संविधान से आर्टिकल 9 को ये हटा दे या फिर इसमें रेडिकल चेंजेस लाएं, मगर हर बार japan के पार्लियामेंट, japan का जो पार्लियामेंट है इसको ये लोग कहते हैं डाइट, तो हर बार डाइट की वोटिंग में इनको काफ़ी रेजिस्टेंस मिली और japan की पब्लिक भी बार-बार through various online surveys Japan की सरकार को ये बताती रही कि ये लोग नहीं चाहते कि japan में आर्टिकल 9 रिमूव किया जाए। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये japan टाइम्स का आर्टिकल है, 69% जो आबादी है japan की ये नहीं चाहती कि japan का आर्टिकल 9 रिमूव किया जाए। नाउ इसका रीजन क्या है ये समझने के लिए पहले आपको जानना होगा कि आर्टिकल 9 अपने आप में है क्या। जब japan वर्ल्ड वॉर 2 हार गया था इन 1945 और उसने यूएस के सामने सरेंडर किया, तो उस वक्त यूएस ने इंश्योर किया कि japan in the future war पे ना जाए और कभी भी ये बहुत ही बड़ी military बिल्डअप ना करे। ये इंश्योर करने के लिए यूएस ने प्रेशर डाला japan पे और ये कहा कि अपने संविधान में एक आर्टिकल ऐड करो जो इंश्योर करता है कि आप लोग कभी भी वॉर डिक्लेयर नहीं करोगे एक दूसरे देश पर। और इसी तरीके से जन्म हुआ आर्टिकल 9 का of the Japanese constitution. Now article 9 कहता क्या है, यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है यहाँ पर कि इंटरनेशनल पीस में हम चाहते हैं कि हमारा कंट्रीब्यूशन हो और इस कंट्रीब्यूशन को निभाते हुए japan के लोग डिसाइड करते हैं कि हम कभी भी वॉर नहीं करेंगे। ये बहुत स्ट्रांग वर्ड्स हैं।
इस आर्टिकल में साफ साफ लिखा है, the people of Japan forever renounce war as a sovereign right of a nation and the threat और use of force as a mean of settling international disputes. आगे ये कहते हैं, in order to accomplish the aim of the preceding paragraph, land, sea and air force as well as other war potential will never be maintained. अब ये यहाँ पर कह रहे हैं कि japan खुद ही त्याग करता है उसके राइट का टू डिक्लेयर वॉर। उसके अलावा ये बात प्रैक्टिकल तरीके से फॉलो भी की जाए, japan कभी भी लैंड, सी और एयरफोर्स बहुत ही बड़े स्केल पर डेवलप नहीं करेगा। और इसी वजह से आज के समय आप देख रहे हैं कि japan की एयरफोर्स, इनकी आर्मी, इनकी नेवी, उसका उतना पोटेंशियल है नहीं जितना हो सकता है। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि ऑल राइट, तो आर्टिकल 9 japan को रोकता है वॉर डिक्लेयर करने से, तो japan के लोग इस आर्टिकल को रखना क्यों चाहते हैं? इन लोगों को क्या आसपास दिखता नहीं है कि नॉर्थ कोरिया से थ्रेट है, china से थ्रेट है? वेल, देखो, यहाँ पे आपको समझना होगा कि japan की पॉपुलेशन का माइंडसेट क्या है। यहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादातर ये मानती है कि आर्टिकल 9 को रिमूव करने के पीछे japan के बिलियनियर्स हैं, वो चाहते हैं कि japan में यूएस की तरह एक military इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स बन जाए। और एक बार japan ने बहुत ही बड़े स्केल पर army, air force, navy maintain करनी स्टार्ट कर दी तो इनके पास बहुत ही कम फंड बचेंगे for education, health care, public utility. तो यहाँ के लोग काफ़ी हद तक डिवाइडेड हैं और जो मेजॉरिटी है वो ये मानती है कि अभी के लिए जो सिस्टम है जिसके अंडर japan को प्रोटेक्शन मिलती है फ्रॉम द यूएसए। आपको पता होगा कि japan और यूएस का एक डिफेंस पैक्ट है, japan पे अटैक मतलब यूएस पे अटैक। तो जापानीज लोग मानते हैं कि ये सफिशिएंट है उनकी सिक्योरिटी के लिए और इनको ज़रूरत नहीं है आर्टिकल 9 को रिमूव करने की। मगर shinzo आबे जैसे जो विजनरी लीडर्स हैं वो जानते हैं कि देखो china का जो थ्रेट है ये बढ़ने ही वाला है, नॉर्थ कोरिया का भी थ्रेट बढ़ने वाला है और japan को इन द फ्यूचर एक ग्रेटर military कोऑपरेशन चाहिए होगी। यूएस भी आने वाले समय में उस लेवल का डिफेंस japan को प्रोवाइड नहीं कर पाएगा जिस तरीके का डिफेंस यूएस ने प्रोवाइड किया है japan को इन द लास्ट 70 इयर्स। यूएस भी चाहता है कि china को कंटेन करने के लिए ऑस्ट्रेलिया और India का भी पिवटल रोल हो in a larger defence pact जहां पर चारों कंट्रीज आए। तो shinzo आबे ने अपने कार्यकाल में बहुत बार कोशिश करी कि आर्टिकल 9 को ये रिमूव करें। एक बार इन्होंने एक और क्लॉज ऐड कर दी आर्टिकल 96 में, जो ये कहता है कि अगर japan की कोई अलाइड कंट्री है, कोई फ्रेंडली कंट्री है, ये वॉर में जाती है तो उसके सपोर्ट में japan आएगा। मगर japan के पॉलिटिशियंस और जो इनके लीगल एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने ये कहा कि ये जो आर्टिकल 96 में चेंज किया गया है इट इज़ यूजलेस। जब तक आर्टिकल 9 हटता नहीं है japan ऑफिशियली अपनी तरफ से वॉर डिक्लेयर नहीं कर सकता। उसके अलावा बहुत ही लार्ज स्केल पर military बिल्डअप ही नहीं कर सकता। सो ये देखिए एक बहुत ही बड़ा इशू था और shinzo आबे अपने कार्यकाल में इस इशू को रिजॉल्व नहीं कर पाए। तो अब उम्मीद ये है कि japan के जो नए प्रधानमंत्री होंगे ये अपने छोटे से कार्यकाल में, देखो अगर ये सितंबर 2021 तक रहते हैं प्रधानमंत्री तो इनके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। ये चाहें तो अपने छोटे कार्यकाल में ये आर्टिकल 9 रिमूव कर सकते हैं और उसके बाद न्यू इलेक्शंस होंगे। japan की लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी एक न्यू कैंडिडेट को फील्ड कर सकती है। It is very much a possibility. India की तरफ से आर्टिकल 9 इंपॉर्टेंट ये है क्योंकि अगर ये हटता है तो उसके बाद जो क्वाड्रिलेटरल military पैक्ट है बिटवीन ऑस्ट्रेलिया, japan, यूएस और India, ये काफ़ी हद तक रियल दिखना स्टार्ट हो जाएगा। एटलीस्ट इस पर बातचीत तो स्टार्ट हो जाएगी। और ऐसा भी नहीं है कि इनके कार्यकाल में अगर आर्टिकल 9 नहीं हटता तो you know quad का military पैक्ट कभी बनेगा नहीं। इवेंचुअली japan को ये जो आर्टिकल 9 है या तो ये रिमूव करना होगा या फिर इसमें मेजर चेंजेस लाने होंगे। ये हो सकता है कि 2021 में हो या फिर 2025 में। इवेंचुअली आप देखेंगे कि japan का आर्टिकल 9 रिमूव किया जाएगा और quad एक military पैक्ट की तरफ भी बढ़ेगा। क्वेश्चन ये है कि क्या ये टाइम पे हो पाएगा या it will be delayed. So ये है एंड इस वीडियो का। Thanks for listening and as always God bless you all.